हे गाईज वेलकम बैक टू माई चैनल रहमा सिरीज पार्ट नाइम तकी कहानी आपको पिछले वीडियों बता चकी हूँ जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्षन में मिल जाएगा पिछले अपसोर में हमने देखा था की और डैनियल अपनी मा के बारे में सोचकर खूब होता है कि तभी वहां पर साओ आ जाती है और यहीं पर इन दोनों की मुलाकात हो जाती है तो डैनियल कहता है तुम इतनी रात को यहां पर क्या कर रही हो तो साओ डैनियल को यह नहीं बताती कि वह यहां पर अपनी वेडिंग रिंग धूनने आई है बलकि वह यह कहती है कि उसका कोई समान खो गया है, बस वो उसे ही ढूणने के लिए यहाँ पर आई है। आगे डैनियल भी साओ के साथ मिलकर उसके समान को ढूणने की कोसिस करता है, पर वो लोग पूरा होटल चान मारते हैं, पर उन्हें कहीं भी वो रिंग नहीं मिलता। तो बेचारी साव था खार कर ब्रेंच पर बैठ जाती है तो डैनियल भी उसके पास आकर बैठता है आगे डैनियल बातों ही बातों में बचपन की सारे बाते साव के साथ करता है और उसे याद दिलाने की कोसिस करता है तो साव सारी बाते सुन लेती है और अपनी बचपन की देखकर अपना साड़ा गुष्सा भूल जाता है और उसके पास आता है और अपना कंधा देता है उसे सोने के लिए इधर वो जहरेली नागिन उन दोनों को एक साथ देख लेती है तो वह साव की लाइफ में मुसकीले खरी करने के लिए उन दोनों की एक साथ वाली पिक ले अगले सुवा जिन्सु की जब नींद खुलती है और वो साव को अपने पास नहीं देखता तो वो परिसान हो जाता है और स्वाग को ढूरने के लिए जाता है कि तभी उसकी मुलाकात वही से हो जाती है तो वही जिन्सु से पूछती है कल रात तुम दोनों के बीच गया हु क्योंकि उसे अब फाइनली पता चल गया होता है चाहे वो कितने भी कोसिस कर ले अब जिन्सु उसके पास दुवारा वापस नहीं आने वाला तो वही जिन्सु को कहती है मैं कुछ दर अकेले रहना चाती हूँ प्लिस यहां से जाओ तो जिन्सु वहां से चला जाता है बहुत ही गुसा आता है और वो तयार होकर सिधा साव से मिलने के लिए होटल जाता है तो जिनसु जैसे ही होटल पहुचता है तो वो मैंग से पूचता है कि साव कहां पर है तो मैंग कहती ही मुझे नहीं पता साव कहां पर है कि तब उधर से कुछ इस्टाप ये बोल रहे हो तो साव अपने आपको बचाने की बहुत कोसिस करती है पर वो नहीं बचा पाती इधर डैनियल साव को पानी में डूपता हुआ देख रहा होता है क्योंकि डैनियल को लगता है कि साव को तेरना आता है और डैनियल को लगता है कि अगर वो साव के साथ ये सब करेगा तो साव को बचपन की सारी बाते याद आ जाएगी लेकिन तभी डैनियल देखता है कि साव अपने आपको नहीं बचा पा रही तो डैनियल सिधा पानी में कूटता है साव को बचाने के लिए कि तभी वहाँ पर जिंसु भी आ जाता है साव को बचाने के लिए लेकिन डैनियल साव को पानी से बाहर निकालता है और उसे सी प्यार देने ही वाला होता है कि तभी वहाँ पर जिंसु आ जाता है और कहता है मेरी वाइप से दूर हटो और जिंसु साओ को सी प्यार देता है और उसे उठाने की बहुत कोशिस करता है और बैचारी जिंसु की महनत रंग भी लाती है और साउ की जान बच जाती है. तो जिनसू कहता है, अगर तुम्हें आज कुछ हो जाता तो मैं कैसे जी पाता है? और जिनसू साउ को गले लगा कर खूब रोता है. आगे डैनियल साउ से माफी मांगता है, मुझे माफ कर दो, मुझसे ये सब गं जाने में हो गया. तो साव कहती है कोई बात नहीं पर जिनसु को पूरा सक होता है कि डैनियल ने ये सब कुछ जान बूच कर किया है कि तब ही वहाँ पर एक सेफ आता है और साव से हेल्प मांगता है तो साव उस सेफ की हेल्प करने के लिए वहाँ पर चली जाती है आगे साओ के जाने के बाद जिनसू डैनियल के पास जाता है और कहता है मुझे बताओ तुमने मेरी वाइफ के साथ ऐसा क्यों किया और तुमने जो साओ के सामने जो बहाना बनाया है वो बहाना तो मुझे बिल्कुल भी मत देना क्योंकि मुझे तुमने ये सब जानबुच क किया है तो डैनियल कहता है जिन्सू मुझे माव कर दो मैंगे तुम्हारी वाइव के साथ बहुत बुरा किया लेकिन मुझे तुम्हारी वाइव के अंदर अपने पहले प्यार की ज्लक दिखाई देती है जिस वज़ए आगे जिनसू साउ के पास आता है तुम्हारी पठीक नहीं है और तुम यहां पर काम कर रही हो तुम हमेशा दूसरों केός मामले में टांग क्यों और आती हो अपने काम से काम क्यों नहीं रखती है और जिनसू इसप इसी बात पर शहाए जाता है TH expression when मुझे दूसरों की हेल्प करने में खुसी मिलती है, इसलिए मैं दूसरों की हेल्प करती हूँ, और इसी बात को लेकर दोनों मिया बीबी में लडाई हो जाती है, और जिनसू गुसा होकर वहाँ से चला जाता है, तो वो सेब साव को कहता है, तो मैं अपने पती पर इस तरह चिलाना नहीं चाहिए तुम्हारे पती को तुम्हारी पढ़वा है इसलिए वो तुम्हारी फिकर कर रहा था तो साव कहती है मुझे पता है मेरा पती बहुत ही अच्छा है और उसे मेरी बहुत ही पढ़वा है आगे जिनसु मैंग के सामने अपने दिल की सारी भरास निकालता है और उसके सामने साओ की बुराई करता है मैंग कहती है साओ ऐसी नहीं थी बच्पन में उसके साथ बहुत बड़ा हाथसा हुआ था जिस वज़ा से वो ऐसी बन गई है और हमेशा दूसरों की help करती है तो जिंसु मैंग से पूछता है साओ के बचमर में ऐसा क्या हुआ था मुझे बताओ तो मैंग बताना तो नहीं चाहती पर जिंसु के insist करने पर वो उसे बता देती है और कहती है जब साओ का एडॉप्ट किया गया था तो उसकी एक बड़ी बहन थी और दोनों में बहुत ही प्यार था उसकी बड़ी बहन हमेशा उसे प्यानों सिखाती थी लेकिन साओ से एकसिडेंटली उसकी बड़ी बहन का हाथ तूट किया जिस वज़ा से उसकी बड़ी बहन कभी भी प्यानों नहीं बजा सकती थी साव को इस बात का बहुत बड़ा सद्मा लगा था और वो खुद को इस हाथ से का जिम्मेदार मानती थी तो उसके जो मापापा थे उसने इस वज़ा से उसे घर से बाहर निकाल दिया और उसे कहीं और भेज़ दिया और बेचारी साव आस तक इसी गिल्ट में जी रही है कि उसने अपनी बहन से माफी नहीं मागी और उसकी बहन ने भी आस तक उसे माफ नहीं किया जिस वज़ा से बिना किसी गलती के भी अपनी गलती मान लेती है जहाँ पर उसकी गलती ना भी होती है वहाँ पर भी वो अपनी गलती मान लेती है क्योंकि वो अपनी बहन के साथ हुए हाथसे की वज़ा से अपनी आपको कभी भी माफ नहीं कर पा रही जब तक उसकी बड़ी बहन उसे माफ नहीं कर देती तब तक उसके दिल से ये बोज नहीं उतरने वाला तो जिनसू साओ के दिल से इस बोज को उतरने का मन बना लेता है और वो साओ की बेहन को ढूरने की हर मुम्किन कोसिस करता है तो उसे पता चलता है कि उसकी बेहन की एक बेटी है जो पियानो सीखती है तो वो उसी स्कुल में जाता है जहाँ पर उसकी मुलाकात उसी छोटी सी बच्ची से होती है जो साओ की बेहन की बेटी होती है तो जिनसू से बहुत ही अच्छे से बात करता है कि तभी उसे अस्तमा एटेक आ जाता है तो जिनसू उसकी हेल्प करता है और उसकी जान बचाता है कि तभी वहाँ पर लिली आ जाती है और कहती है तुम मेरी बेटी के साथ क्या कर रहे हो मेरी बेटी से दूर रहो तो तक वो उसे माफ नहीं करेगी, तब तक साव अपनी लाइफ में आगे नहीं बर पाएगी, और वो इसी तरह अपने प्यारों के साथ किवब करती रहेगी, और जिनसु लिली को ये भी बताता है कि उसकी माफी के लिए वो कितने पैन में हैं और क्या-क्या वो सेह रही है, तो इसलिए मेरा पीछा करना छोड़ो चाहे तुम कितनी भी कोशिस कर लो मैं उसे माफ नहीं करूंगी और लीली अपनी बेटी के साथ वहां से चली जाती है कि तभी जिनसु को याद आता है कि लीली की बेटी का इनहेलर तो उसी के पास रह गया है तो जिनसु लीली के गारी का पीछा करता है पर उसकी गारी बीच में ही खड़ाब हो जाती है कि तभी उधर से एक सैकिल वाला आड़ा होता है तो जिनसु उसकी सैकिल को बोड़ो करता है और उस गारी के पीछे जाता है तो लीली को लगता है कि जिनसु उसके पीछे इसलिए आड़ा है ताकि वो उसे पर सराइस करके साउस से मिलवा सके इसलिए लीली जिनसू पर ध्यान नहीं देती कि तब ही जिनसू का एक्सिडेंट हो जाता है तो लीली फिर भी कार नहीं रोकती उसकी बेटी कहती भी है पर लीली कार नहीं रोकती और सिधा अपनी बेटी को इस्टेडियम लेकर जाती है कि तभी वहाँ पर उसकी बेटी को फिर से अस्थमा एटैक आ जाता है और उसके पास इनहिलर नहीं रहता तो लिली बहुत ही परिशान हो जाती है अपनी बेटी की ऐसी हालत देख कर तो जिन्सू ये सुनकर खुस हो जाता है इधर जिन्सू की मॉम साओ को बताती है कि आज जिन्सू का बढ़ते हैं इसलिए मैं उसके लिए बढ़ते केक बनाना चाहती हूँ जो मैं कभी भी नहीं बना सकी पास्ट में जब मेरे बेटे का बढ़ते था सर्प्राइस देना चाहती हूँ आगे सास बहुत दोनों मिलकर केक बनाते हैं उस देर बाद जिन्सू भी घर आ जाता है तो वो दोनों जिन्सू को मिलकर सर्प्राइस देते हैं तो जिन्सू वो सर्प्राइस देखकर बहुत खुस होता है आगे जिनसू की मौम जिनसू को वही गिफ्ट देती है जो उसने 18 साल पहले जिनसू के लिए खरीदा होता है तो जिनसू वो गिफ्ट देकर पूरी तरह एमोशनल हो जाता और कहता है आपने ये गिफ्ट मुझे पहले क्यों नहीं दिया तो समंधा कहती है मैं तुम्हें उस कि उसने अगर अपनी मौम की एक बार बात सुली होती तो असाइद उन दोनों के बीच इतनी बड़ी गलत फहमी ना होती आगे माँ बेटे का पैचप हो जाता है तो साव उन दोनों को एक साथ देखकर बहुत खुस होती है पर वो जिंसु से बहुत ही रूडली बात करती है तो समन्था जिंसु से कहती है क्या तुम्हारी तुम्हारी वाइफ से लड़ाई हुई है पक्का इसमें तुम्हारी ही गलती होगी क्योंकि साव बहुती सुल्ची बच्ची है वो कभी भी किसी से लड़ाई नहीं कर सकती तुमने अपनी वाइफ को नारास किया है तो तु जहना भी नहीं चाहते तो क्यों ना तुम दोनों एक दूसे को डाइवोर्स दे दो उसके बाद मैं अपने बेटे के लिए एक अच्छी लड़की खोजूंगी जिसके साथ मेरा बेटा खुस रहेगा और समन्त अपने बेटे को धेर सारी लड़की की फोटोस दिखाने लगत तो साव उन दोनों के बीच में घुस जाती है और कहती है यह लड़की उतनी भी अच्छी नहीं है इसकी नाग देखो कैसी है और इसकी होड़ देखो वो कितनी मोटी है यह तो किस करने के भी लाइक नहीं है तुम इस लड़की में क्या पसंद आ गया तो जिनसु यह सब बहुत ही खुस होता है कि साव को भी इन सबसे फड़क पर रहा है तो जिनसु बीच बीच में साव की भी तारीफ करने लगता है तो साव को बहुत ही अच्छा लगता है आगे समन्ता अपने बेटे को धेर सारी लड़कियों की फोटो दिखाती है तो साव बीच में घुसक सोने के लिए और साव जाने लगती है तो जिनसु कहता है मौम मुझे ये लड़की बहुत पसंद आ गई है मैं इसी लड़की के साथ ब्लाइंड डेट पर जाओंगा और मैं इस लड़की के फोटो को तो अपने पास रखूंगा सीने से लगा कर ताकि रात में मुझे इसके स से उस फोटो को निकालती है ताकि वो ये देख सके कि आखिरकार जिनसु ने किस लड़की को पसंद किया है ब्लाइंड डेट पर जाने के लिए तो वो देखती है कि वहाँ पर कोई लड़की नहीं बल्कि उसी की भालू वाली पिक है तो साव ये देखका बहुत खुस होत कि मान क्यूं नहीं लेती कि तुम भी मुझे पसंद करती हो और जिनसु साव के साथ फलर्ट करने लगता है कि तभी उन दोनों की रोमैंस में भंग डालने के लिए कोकरोस टपक परता है तो जिनसु कोकरोस को देखकर पुरी तरह डर जाता है पर साव जिनसु को देखकर बहुत थस्ती है वेल आपको यहाँ पर इन दोनों की खटी मिठी नोग जोग भी देखने को मिलेगी